Welcome back to my channel. कैसे है मेरी किचन एक्सपर्ट। आज हम बनाने जा रहे हैं देखिए कुछ सब्जियों से ही बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो देखिए सब्जी जो भी आपके पास है वो ले सकते हैं। देखिए मैंने लिया हुआ है शिमला मिर्च, गाजर ली हुई है और इसी के साथ लिया हुआ है मैंने टमाटर और प्याज ली हुई है। लेकिन आपके पास जो सब्जी हो वो सब्जी ले सकते हैं, क्योंकि बच्चे जिन सब्जियों को खाना पसंद नहीं करते आज के बाद वो मांग मांग कर खाने वाले हैं। तो देखिए सब्जी अपने हिसाब से लीजिए और देखिए नाश्ते के लिए कर लेते हैं तैयारी। और देखिए ये ले लिया है मैंने एक मिक्सिंग बाउल, उसमें इसे मैंने पीस कर तैयार कर लिया है। हल्का सा दरदरा सा रखना है आपको, बिल्कुल महीन पेस्ट बिल्कुल नहीं करना है और पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। जब भी आप ये सब्जी पीसेंगे तो इसमें दोस्तों पानी नहीं डालना है, क्योंकि पानी इसलिए नहीं डालना है कि हमारे जो बैटर बनाने वाले हैं वो अच्छा नहीं बनेगा नाश्ते का। तो देखिए ये ले लिया है मैंने एक कटोरी आटा, जो हमारे घरों में होता है वही आटा मैंने लिया हुआ है, इसे गेहूं का आटा बोला जाता है। देखिए इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आटा तो वैसे आप कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन मैं इसे बना रही हूँ आज गेहूं के आटे से। गेहूं का आटा वैसे ही बहुत हेल्दी होता है। और ले लिया है जीरा, जीरे के साथ ही डालने वाले हैं हम इसमें हींग। हींग जरूर डालिए, ये बहुत ही फायदेमंद होता है पेट के लिए। तो हींग डाल लिया है, जीरा डाल लिया है, इसी के साथ डालने वाले हैं हम इसमें मिर्च। मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें अपने स्वाद अनुसार डाला हुआ है, आप अपने स्वाद अनुसार डालिए जितना भी आप खाना पसंद करते हैं। तो देखिए इसी के साथ डालने वाले हैं नमक। नमक भी आप दोस्तों अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, जितना भी आप खाना पसंद करते हैं। देखिए नाश्ते के लिए जो भी आप खाना पसंद करते हैं वो सारी चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ये डाल लिया मैंने चाट पाउडर। चाट पाउडर से जो नाश्ता बनता है वो बहुत बहुत अच्छा लगता है, एक बार आप ज़रूर बनाइए। और देखिए ये डाल लिया है मैंने धनिया, धनिया को पीस कर डाला हुआ है, जो धनिया का पाउडर है वही डाला है। तो देखिए इसमें हम हरा धनिया नहीं डाल रहे हैं, तो ये धनिया मैंने डाला इसलिए भी है। और देखिए इसी के साथ डाल लिया है मैंने इसमें सूजी। सूजी ज़रूर डाली है मैंने, दो चम्मच सूजी डाली है। सूजी डालने से जो हमारा नाश्ता है वो करारा और क्रिस्पी बनता है, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, एकदम करारा सा होता है। तो इसके लिए हम सूजी ऐड करते हैं। अगर आपके पास सूजी ना हो दोस्तों तो आपके पास चावल का आटा है वो ज़रूर डाल लीजिए। देखिए इससे नाश्ते का टेस्ट और भी बढ़ जाता है, जब वो करारा हो, क्रिस्पी हो, चटपटा हो, तो मसालेदार हो, तो नाश्ता उंगली चाटते ही रह जाते हैं। और इसमें हमने ऑयल नहीं डाला है, ये डाला है मैंने दो चम्मच देसी घी। देसी घी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है नाश्ते में, आपको मालूम होगा जब घर में देसी घी से कोई चीज़ बनती है तो देखिए सारा घर महकने लगता है। उसी तरीके से आज हम इस देसी घी से ही इसे बनाने वाले हैं। देसी घी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए भी डाला जाता है नाश्ते के अंदर। बाकी आपको अगर आपके पास ना हो तो ऑयल भी डाल सकते हैं, इस बात की कोई टेंशन नहीं है। तो देखिए इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब इसे हम अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। और देखिए पानी डालना है, पानी डालना है थोड़ा थोड़ा कर कर, क्योंकि आटे में जो है गांठें पड़ जाती हैं, तो इसलिए आपको इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर और इसे मिलाते रहना है चम्मच से बीच में, ताकि इससे इसमें गांठें ना पड़ें। एक साथ पानी बिल्कुल नहीं ऐड करना है दोस्तों इससे, नहीं तो हमारा जो इसका पेस्ट बनाने वाले हैं नाश्ते का, वो अच्छा नहीं बनने वाला। इसीलिए आपको बार बार बता रहे हैं कि दोस्तों बिल्कुल भी आप इस, इसका जो स्टेप है वो मिस बिल्कुल ना कीजिए। अगर आप इस तरीके का नाश्ता बनाते हैं तो आपके बच्चे इसे बार बार मांग मांग कर बनवाने वाले हैं और कहेंगे, मम्मी, रोज़ इसे ही बना कर दीजिए। जो बच्चे सब्जियाँ खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं, आज के बाद वो सारी सब्जियाँ खाएँगे तो और हेल्दी होंगे और पौष्टिक आहार आप अपने बच्चे को खिला सकते हैं। देखिए, इसमें कोई सी भी चीज़ हमने ऐसी नहीं डाली है जो बच्चों को नुकसान दे या आपको नुकसान दे। देखिए, आज थोड़ी सी एक बात मैं दोस्तों आपसे कह देती हूँ कि मुझे आज थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि मेरा ट्राईपोर्ट दिक्कत हो गई है, टूट चुका है तो लेने में थोड़ा टाइम लग सकता है तो वीडियो ज़रा सी अगर हिल रही है तो उसके लिए मैं सॉरी माफ़ी चाहती हूँ आपसे। तो देखिए, लेकिन आपको नाश्ते की पूरी प्रॉपर एक एक बातें हमने आपको बहुत ही बारीकी से बताई हैं। देखिए, ये नाश्ते का बैटर इस तरह से रखना है हमें, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। अगर आप पतला कर लेते हैं तो भी ये सही नहीं बनेगा, अगर गाढ़ा कर लेते हैं तो भी सही नहीं बनेगा। तो इस तरीके से मैं बार बार दिखा रही हूँ, इसी तरीके से आपको रखना है दोस्तों नाश्ते का बैटर। मैं याद दिला दूँ दोस्तों, अगर आपको मेरा बना ये नाश्ता पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। और देखिए, ये नाश्ते का बैटर तो हो गया तैयार। चलिए तो तैयारी कर लेते हैं। अब हम एक पैन ले लेते हैं। पैन ले लीजिए, कढ़ाई ले लीजिए, जो भी, या फिर आप तवा भी ले सकते हैं, जो हमारे घरों में तवा होता है वो ले लीजिए। इसके लिए आपको कोई टेंशन नहीं है कि आप इसे किसी भी चीज़ पे बना सकते हैं, सब पर उतर जाता है बहुत ही आसानी से। और देखिए, इसके नीचे आप ऑयल लगा लीजिए या घी जो भी आपके पास है वो लगा लीजिए, चिकना कर लीजिए बस। एक चम्मच ज़रूर लगाना है आपको, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाता है। या फिर आप धीमी गैस पर बनाएँगे थोड़ी सी तो तब भी चिपक जाता है। तो देखिए, इस तरीके से इसे फैला लेना है आपको। और देखिए, इसे दो मिनट के लिए जैसे ही आप फैलाएँगे तो इसे ढक देना है। ढकने के बाद इसे एक मिनट ही रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। देखिए, मैंने ढक दिया। एक मिनट के बाद आप चेक करेंगे कि हमारा जो नाश्ता वो अच्छी तरीके से पक चुका है। देख सकते हैं आप कितना अच्छा पका हुआ है। और देखिए, अब इसे हम पलट कर भी आपको दिखाएंगे। अगर ये हल्का सा, अगर ये सिका नहीं है तो थोड़ा सा चिपक जाता है, लेकिन दो मिनट बाद ही ये बहुत ही आसानी से छूट जाएगा। इस बात का आपको टेंशन नहीं लेनी है, ना ही ये टूटेगा ना ही ये फटेगा, इसमें कोई भी टेंशन नहीं है, क्योंकि आटा जो है वो बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनाकर तैयार करता है। तो देखिए, हल्का सा मेरा चिपक रहा है, तो इसके लिए देखिए ये थोड़ा गैस का फ्लेम मंदा है, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेनी है। देखिए, थोड़ी सी देर में सही हो जाता है। देखिए, बनकर हो गया है तैयार। इसी तरीके से आपका भी नाश्ता हो जाएगा तैयार, बच्चे हों या बड़े। आज के बाद जो चीज़ें जो नहीं खाते हैं वो भी खाना पसंद करेंगे। देखिए, हमें बच्चों को किसी न किसी रूप में तो उन्हें हेल्दी खाना देना ही होता है। तो देने के लिए हमें हमेशा ये सोचना पड़ता है कि हम कैसे उन्हें अच्छी सब्जियाँ खिलाएं, मौसम की सारी सब्जियाँ वो खा सकें, तभी वो हेल्दी बनते हैं। तो देखिए, नाश्ते में इस तरीके की सब्जियाँ आप ऐड कर कर अपने बच्चों को खिला सकते हैं। देखिए, बहुत ही जल्दी और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। जब बच्चे स्कूल जाने की ज़िद करें तो देखिए इसे पाँच मिनट में आप तैयार कर सकते हैं। रात को आप सब्जी काट लीजिए, सुबह उठिए, एक कटोरी आटे में इसे घोलिए और बनाकर दे दीजिए। इतना जल्दी बन जाता है दोस्तों, बहुत जल्दी। और बच्चे तो इसे मांग मांग कर खाने वाले हैं। इतना अच्छा और इतना हेल्दी नाश्ता है कि इसके सामने Kachori, Samosa, बर्गर सब फेल हैं। अगर आप इस तरीके का नाश्ता बच्चों को देते हैं वे वैसे ही हेल्दी हो जाएंगे, क्योंकि जब हम पूरी सब्जियां बच्चों को देते हैं तो हमें पूरे विटामिन्स मिलते हैं। समय की सब्जी और समय के फल हमेशा खाने चाहिए दोस्तों। तो देखिए, दूसरा भी मैंने बना दिया है। अब देखिए, इसमें चार बनते हैं। एक कटोरी आटे में हम चार वो बनाने वाले हैं। तो देखिए, ये देखिए मैंने बनाकर तैयार किया है। अब मैं फिर से दिखा देती हूँ। फिर से मैंने एक चम्मच ऑयल डाल लिया है और देखिए इसी के साथ इसमें डालने वाले हैं जो हमारा बैटर रखा हुआ है वो मैं दोबारा से आपको दिखा देती हूँ। इसे फैलाकर देखिए, इसी तरीके से आपको भी फैला लेना है। बहुत ही आसान से बन जाते हैं। जब आप इसे बनाएंगे तो आप खुद ही सोचेंगे कि भाई हमें पहले पता होता तो काश हम हमारे बच्चे जो सब्जियां नहीं खाना पसंद करते हैं वो भी खा लेते। तो लेकिन आज के बाद आपके बच्चे खाना बिल्कुल पसंद करेंगे और आपकी भी मैंने टेंशन हल कर दी है दोस्तों। ये नाश्ता बहुत अच्छा है। तो देखिए नाश्ता हमारा एक तरफ से सीख चुका है। अब देखिए जिधर से सीखा है उधर से भी देखिए मैंने इसे हाथ से चलाया तो ऐसे ही चल जाता है। और देखिए इसे मैं फिर पलट लेती हूँ दोबारा से, दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सेकेंगे। और देखिए अब मैं इसे पलट कर दिखा देती हूँ आपको। बहुत ही जल्दी और झटपट बनने वाला ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आने वाला है। दोस्तों अगर आपको मेरा बना ये नाश्ता पसंद आए तो please please like share subscribe करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना कीजिए। देखिए मैंने बताया था ना कि इसमें चार पराठे बहुत आसानी से बन जाते हैं नाश्ता। इसे पराठे भी बोला जाता है बहुत सी जगह, लेकिन हम इसे चीले भी बोलते हैं। और देखिए नाश्ता हो गया हमारा तैयार। देखिए चार बने हैं लेकिन तीन हैं। मेरी बेटी ने बनते बनते ही खा लिया है। छोटे बच्चे इसे जैसे ही बनाएंगे तो वैसे ही नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि मेरे घर में इसे कोई छोड़ता ही पसंद नहीं करता है। मैंने कहा कि भाई वीडियो के लिए तो छोड़ दीजिए। तो देखिए तीन ले लिए हैं। और देखिए।